नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Study Glows पे। देखिए, इस वीडियो में हम एक काफ़ी शानदार जो न्यूज़ है भारत के लिए उसको डिस्कस करेंगे। भारत के एक व्यक्ति जिनका नाम है aman pandey, इनको गूगल का अब तक का सबसे बड़ा इनाम मिला है, जिसकी कीमत लगभग पैंसठ करोड़ रुपए है, उससे ज़्यादा भी है। तो इन्होंने गूगल में कुछ बग्स को फिक्स किया है। ये जो गूगल में गलतियां जो होती हैं, जो गूगल प्रोग्राम लॉन्च करता है इसके लिए, उसमें ये सबसे आगे आए हैं और गूगल की इन्होंने लगभग दो सौ बत्तीस जो गलतियां हैं वो बताई हैं। जो टेक्निकली जो गलतियां होती हैं, मिस्टेक्स होती हैं, वो इन्होंने बताई है गूगल को। इस वजह से इन्हें ये जो इनाम है इतनी बड़ी राशि का, जो गूगल के द्वारा दिया जाने वाला सबसे बड़ा इनाम आप मान सकते हैं अब तक के इतिहास का, वो एक भारतीय व्यक्ति को मिला है। डिस्कस करेंगे इस वीडियो में बग्स क्या होते हैं और इस न्यूज़ को भी डिस्कस करेंगे। काफ़ी कुछ आपको जानने को मिलेगा। इसे प्रेजेंट करता हूं मैं, मेरा नाम है सौरभ स्वामी। आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ आपको जरूर ध्यान रखनी है, Study Glows के मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर UPSC पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट Courses अवेलेबल हैं। यहाँ पे सेक्शन वाइज बहुत सारे Courses हैं, नोटिफिकेशन भी आ चुका है। काफ़ी मिनिमल प्राइस में आपको ये जो कोर्स है वो देखने को मिलेंगे। तो रेफरल कोड को यूज़ करके आप यहाँ पे इन Courses की एक्सेस ले सकते हैं। और Study Glows का मोबाइल एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड कीजिए। और हाँ, यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब कीजिए। क्वेश्चन मैं आपसे पूछना चाहूँगा, काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है। देखिए, हम सब गूगल पे ऊपर बहुत सारा रिसर्च करते हैं, सर्फिंग करते हैं और गूगल काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारी लाइफ का। लेकिन आपको एक चीज़ ये बतानी है कि गूगल की स्थापना कब हुई थी, एग्जैक्ट ईयर बताना है आपको, गूगल कब फाउंड किया गया था। ऑप्शन आपके सामने है नाइनटीन नाइंटी, नाइनटीन नाइंटी एट, नाइनटीन नाइंटी सिक्स या फिर टू थाउजेंड। सही उत्तर लिखना है आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में और राइट आंसर आपको वीडियो के एंड में ज़रूर मिल जाएगा। इस तरीके से आर्टिकल रिसेंटली पब्लिश हुए हैं। Google rewards Indian techie with sixty five crore for the keeping Android Chrome safe. जैसे क्रोम, एंड्रॉयड, इनके अंदर जो बग्स थे उनको फिक्स करने के लिए ये जो Indian Techie है जिनका नाम है aman pandey, इन्हें ये जो प्राइज़ है वो मिला है, जो गूगल का अब तक का सबसे बड़ा प्राइज़ आप मान सकते हैं। तो यहाँ पे इंडियन साइबर सिक्योरिटी रिसर्चर्स हैं जिनका नाम है aman pandey, ये कहीं ना कहीं इन्होंने इस जो गूगल का एक गूगल एंड्रॉयड वल्नरेबिलिटी जो Reward प्रोग्राम होता है इसमें टॉप किया है और लगभग इन्होंने दो सौ बत्तीस जो गलतियां हैं, दो सौ बत्तीस जो वल्नरेबिलिटीज़ हैं, जो गलतियां हैं, वो गूगल को बताई है। और ये लास्ट ईयर इन्होंने किया था, इस साल इन्हें जो इनाम है वो मिला है। इस बात की जो इन्फॉर्मेशन है गूगल ने एक ब्लॉग में अब पब्लिश करी है और गूगल ने यहाँ पे इस चीज़ को मेंशन किया है कि एक भारतीय साइबर सुरक्षा जो शोधकर्ता हैं, जिन जो एक कंपनी चलाते हैं दरअसल, जिसका नाम है bugsmirror, इनके जो संस्थापक और सीईओ है aman pandey, इन्होंने पिछले साल ये जो वल्नरेबिलिटी प्रोग्राम है इन्होंने इसमें काफ़ी ज़्यादा रिसर्च किया और टॉप जो है वो इस प्रोग्राम में किया है। और पांडे ने पिछले साल ही एंड्रॉयड में दो सौ बत्तीस कमजोरियों का खुलासा किया था और उन्हें इस प्रोग्राम में इन्होंने इस चीज़ को सबमिट किया था। टोटल दो सौ अस्सी जो गलतियां हैं वो गई है गूगल के पास में, जिनमें से दो सौ बत्तीस जो गलतियां हैं वो केवल एक पर्सन के द्वारा की गई है, वो है aman pandey. और साथ ही बहुत सी, अच्छा देखिए, ये जो प्रोग्राम है ये केवल गूगल नहीं चलाता, बहुत सी जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं जैसे एप्पल, गूगल, माइक्रोसॉफ्ट, बहुत से जो बड़ी कंपनीज हैं वो बग्स को फिक्स करने के लिए, मतलब एक टेक्निकली जो एरर है उसे फिक्स करने के लिए इस तरह के प्रोग्राम जो है वो चलाती है रिसर्चर्स को कहीं ना कहीं आकर्षित करने के लिए। और इस स्पेसिफिकली इस प्रोग्राम को, इस Reward को बग्स बाउंटी कहा जाता है। ये जो Reward दिया जाता है बग्स को फिक्स करने के लिए, तो इसे बग्स बाउंटी के नाम से जाना जाता है। रिसर्चर्स जो होते हैं वो इन बग्स को फिक्स करते हैं, इनका सॉल्यूशन जो है कंपनी को प्रोवाइड करते हैं और कंपनी को बताते हैं कि इसमें ये टेक्निकल एरर है प्रेजेंट टाइम पे। देखिए, गूगल काफ़ी बड़ा प्लेटफॉर्म है प्लेटफॉर्म है तो इसमें जो वल्नरेबिलिटीज़ हो सकती है उसके लिए गूगल को इस तरह के, गूगल ही नहीं बहुत सी कंपनियों को इस तरह के जो प्रोग्राम है वो लॉन्च करने पड़ते हैं। तो दूसरा जो पर्सन है वो उसमें रिसर्च करके ये जो बग्स हैं इन्हें फिक्स करता है। और अकॉर्डिंग टू गूगल यदि हम बात करें तो गूगल के अनुसार 2021 में अपने इस वल्नरेबिलिटी प्रोग्राम में लगभग 8.7 मिलियन जो डॉलर है उसका भुगतान किया गया है aman pandey को। और अकेले Android में कुछ कमियां बताने के लिए लगभग 3 मिलियन डॉलर का जो इनाम है वो बहुत से देशों के जो रिसर्चर्स हैं उन्हें दिया गया था। पिछले साल के आंकड़े से ये जो अब की बार का आंकड़ा है, जो डेटा है, काफ़ी ज़्यादा है। इस बार टोटल 119 जो रिसर्चर्स हैं इन्होंने भाग लिया है और स्पेसिफिकली जो क्रोम और Android को सेव करने के जो सेगमेंट है उनके ऊपर इन्होंने काम किया है। लेकिन आप ये जान सकते हैं कि बग्स दरअसल क्या होते हैं। इसका वैसे बेसिकली मतलब तो एक कीड़ा तरह का होता है, लेकिन फिर भी बग्स कंप्यूटर से सिस्टम इस लैंग्वेज में क्या हो सकता है। देखिए, एक सॉफ्टवेयर में, एक पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म में, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर में एक जो त्रुटि होती है, जो दोष होता है, जिसके कारण कहीं ना कहीं जो जो पूरा प्लेटफॉर्म है वो इनकरेक्ट जो आंसर है वो देता है या अनएक्सपेक्टेड रिजल्ट देता है, उसी को बग्स कहा जाता है। एक तरह से एक एरर आप इसे मान सकते हैं जिसका नाम बग निकाला गया है। और बग खोजने और इसे ठीक करने की जो प्रक्रिया है उसे डिगबिंग कहा जाता है, इसे डिगबिंग के नाम से जाना जाता है। ठीक है, 1950 के दशक से कुछ कंप्यूटर सिस्टम को चलाने के दौरान विभिन्न कंप्यूटरों में इन बगों को रोकने के लिए, ये जो एरर है इन्हें रोकने के लिए ये जो पूरा सिस्टम है उसे डिजाइन किया गया था। और देखा जाए तो जब से इस टेक्नोलॉजी का विकास हुआ है तब से न केवल हार्डवेयर में, दरअसल सॉफ्टवेयर्स में भी इस तरह के बग्स जो हैं वो फिक्स किए जाते हैं। लेकिन इसकी हिस्ट्री काफ़ी इंटरेस्टिंग हिस्ट्री है बग की। देखिए, बग का जो सिंबल है वो आपने इस तरह से देखा होगा। मतलब जब आप कोई प्ले स्टोर पर जाते हैं, कोई एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं, तो तब वो अपडेट जब मांगती है तो यदि आप उसको अपडेट करने के बाद में नीचे देखेंगे तो बग फिक्स के नाम से एक डिस्क्रिप्शन आपको देखने को मिलेगा। मतलब ये जो प्रॉब्लम थी उसे अब अपडेट कर दिया गया है, तब जाके जो आपका एप्लीकेशन है वो अपडेट होता है। अब इसकी हिस्ट्री काफ़ी इंटरेस्टिंग है। 1947 में एक व्यक्ति थे ग्रेस हॉर्पर के नाम से, वो इसी में रिसर्च कर रहे थे।
तो एक सॉफ्टवेयर के दौरान एक कीड़ा जो है वो दो चिप के बीच में फंसा हुआ था इस तरह का। तो ये जो ये जो कीड़ा था, ये जो बग था, ये उस सॉफ्टवेयर को अच्छे तरीके से काम नहीं करने दे रहा था। बाद में जब इन्होंने इस चीज़ को समझा, पता लगाया, तो पता चला एक इस बग की वजह से पूरा सॉफ्टवेयर काम नहीं कर पा रहा है। मतलब वो अनएक्सपेक्टेड रिजल्ट दे रहा है, वो जो हम नहीं चाहते वो रिजल्ट दे रहा है, उसमें एरर आ चुका है। तो इस वजह से ये जो नाम है ये काफ़ी पॉपुलर हुआ और बग जो है इसका नाम पड़ा और इसे फिर आईटी इंडस्ट्री में काफ़ी ज़्यादा डेवलप किया गया और आज भी इसे बग के नाम से ही जाना जाता है। और यदि हम aman pandey की जो कंपनी है जिसका नाम है bugsmirror, उसकी बात करें तो ये जो है दुनिया भर की जो बड़ी-बड़ी कंपनीज होती हैं जैसे एप्पल, माइक्रोसॉफ्ट या गूगल, इनमें जो बग्स को रिसर्च करने का है जो काम करती है। ये जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उसे डेवलप करने का भी काम ये करती है और इस कंपनी के द्वारा जो बग्स हैं वो खोजे जाते हैं, मतलब पर्टिकुलर जो एरर है वो खोजे जाते हैं। इन्होंने पिछले साल 3 से 4 ऐसे सिस्टम तैयार किए हैं जिनसे बग्स का जल्दी से जल्दी पता लगाया जा सकता है और उन्होंने इस साल लगभग 300 बग्स की सूचना दी है। पिछले साल गूगल ने bug hunters dot Google dot com के नाम से एक समर्पित जो वेबसाइट है वो लॉन्च करी थी, जो दरअसल गूगल के प्रोडक्ट और जो इंटरनेट है उसे सेव करने के लिए जो काम है वो करती है। और इसके साथ साथ गूगल का जो वल्नरेबिलिटी जो Reward प्रोग्राम है ये दरअसल गूगल, एंड्रॉयड, उसके साथ साथ क्रोम, गूगल प्ले, ये सब जो चीज़ें हैं इनकी सिक्योरिटी को मेंटेन रखने के लिए इस तरह के जो प्रोग्राम जो है वो गूगल लॉन्च करता है। अब आते हैं हम हमारे क्वेश्चन के ऊपर। तो गूगल को कब स्टैब्लिश किया गया था? इसका सही उत्तर होगा दरअसल 1998 में। यहाँ पे आप देख सकते हैं गूगल को 1998 में स्टैब्लिश किया गया था और इसके हेडक्वार्टर्स आपको मिलेंगे माउंटेन व्यू कैलिफोर्निया के अंदर। और इसकी स्थापना दो व्यक्तियों ने की थी, लैरी पेज और सर्जी ब्रिन ने। ये भी आप ध्यान रख सकते हैं। प्रेजेंट टाइम पे 2015 के बाद में भारतीय मूल के सुंदर पिचाई जो हैं इसके चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं और इसकी जो पेरेंटल कंपनी है उसका नाम है अल्फ़ाबेट। ये भी आप ध्यान रख सकते हैं। तो गूगल की स्थापना हुई थी 1998 के अंदर। तो खैर ये था इस वीडियो में। इसी तरह के इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ हम मिलते रहेंगे। धन्यवाद।